नमस्कार मेरा नाम राहुच शर्मा है देखिए आप चाहे मैस में आप अच्छे हो या ना हो मेरा एक सलाह रहेगा आपसे क्योंकि मैं खुद IBPSPO मेरा क्लियर हुआ है और SSC CGLB में tier 3 तक गया था और तो मेरा मैस बोल सकते हैं आपके तो मेरा यह सलाह है कि आप इस पेपर में मैस के सेक्षन को लास्ट में टेम्ट करिए क्योंकि मैस जो है यदि नहीं बना तो आपका मुराल का तुरांट डाउन कर देगा और यह आपके लिए बहुत ही जादा खतरनाक हो सकता को चीज़ें याद नहीं आएंगी उस में पेप जो उच्सा है और जो हताशा आती है उस पर डिपेंड करता है तो मैस को कैसे उसका पढ़ा जाए देगिए सोर्स तो वही सिंपल है जो आप पढ़ते हैं कि जो मतलब 10th की बोर्ड की ही भूख है और जो टॉपिक लिखा उसी को आपको पढ़ना है और इसके अलावा आरे स आपर कमी का पढ़ना ही करता है कि जो मैस का पयफरोन युग कर से प्रूश होता है तो मैस का पेपरे लूवार है और चृट है थालीज यूरी जब दीट खें कि लिवाइड क कर डै LYN जा घाएफ़ा है तो अब क्या गरता था क्या करता था मैदे बीच से भीच चेन, आँ इसके बाद मैं सॉल्व करता था फिर जैसे कि के इसे लेकिट WA कुछेन equally। गीवन लग दिया तु क्या क्या सहिए हुआ है। कि आखने में स्सक्राइब, कि रिए वारें में你 हुआ है था कि सरुखा गया तर अ शुलुड़ा कि प्लाओ के नीधा betr Grant जो काटापिटी होती है, तो उससे बच जाएंगे और आप आंसर शीट साफ सुतरा दिखेगा, क्योंकि यूजुल क्या होता है मेरा ये मुझे ऐसा लगता है, कि मैक्सिम्म जो एस्पिरेंट होंगे उनकी जो आंसर शीट ना मैस की खासकर वो थोड़ी काटापिटी बहुत जो एक पास की तो वानसर शीट के खास, एक्वादी कहता है रचाहा है। जो सवाओ एक प्रकूशा मैं की करें नाया थैंगे कुछ को जाएंगे लगया जाया कुछ की लिखेंगे, कुछ की लोजिक लिखेंगे, कुछ लोजिक आपके दिमाग में अआएगा उसे कारणा दोस्तों इसमें एक और चीज मैं साइंस वाले सेक्शन नहीं बता पाए कि इपार्ट शाला का जो एप मैं यूज करता था एप यूज करता था एप यूज आप डाउनलोड कर लीजिए मैं मैंने भी किया था और उसको न जो जो टॉपिक हमारे सिलेबस उसमें मिलते हैं वो द्राइब दस Packard करता था मिल जाएगी मota आपको का कि मैं जो यह किया है लेकिन मैं कें आपको इन लो मों के लिए समय कंब जैसे मेरे पास था जिसके आपने मेरे जर्णी ओफ एन एस्पिरेंट वाले में आपने देखा था मेरे पास समय कम था तो मैं यह किया था आप एदी नोड्स बना सकते हैं तो सबसे अच्छी बात है उससे अच्छा कुछ नहीं है हमें एक चीज याद रखिएगा नोड्स बना रहे समय कि थोड़ा स्पेस दे दे के नोड्स बनाई है ताकि कल को अपडेट करने की गुल्जाइश उसमें सदा बनी रहे दोस्तों जाने के पहले वीडियो खतम होने के पहले मैं यही कहूंगा कि यह जो आंसर लिखने का होता है कि बहुत लोगों की यह शिकायत रहती है कि मैं तो आंसर लिखा हूं लेकिन मेरेको पूरा नहीं मिला तो टॉपर असा क्या लिख देता है दिखिए टॉपर भी साम पूरे नम्मर मिल जाते हैं, तो इसके लिए आपको अपने नोट्स में जो आपने बनाया है, संचित में नोट्स जो बनाया है, आपने, वो नोट्स के आंसर यदि आप पूरी की पूरी में में रख करके आंसर एक्सामनेशन होल में लिख सकें, तो समझ लीजिए कि आप भे टॉपर हैं, टॉपर होना कोई बड़ी बात नहीं है